हमें एक वन रूम किचिन किराय पर चाहिए हाँ भई पर आप लोग हैं कौन? नाम पता कहां से आये हैं? करते क्या हैं? हम भोपाल से हैं अगले महीने से मेरी जॉब शुरू हो रही मेरे नाम राशिद पठाने और ये मेरी बीवी है शब्नम, शब्नम पठान वो है नापके पास? क्या बहुताओ ये जवाण लड़की लगती है ज़ादा। एंबिलेस बिरवा, सर्थ सर्थ, पास पास तो कोई सुराग नहीं है बोडी पर भी कोई अइटिफिकेशन नहीं है और सर्थ, जिस गाहँवाले ने बोडी को स्पोट किया उसने भी किसी को आता जाता नहीं देखा प्लास को इसी बोरी में लपेट कर लाया होगे और यहीं जलाया होगा और काफी जलने के बाद इसी बोरी से आग बुजाई भी होगा वो सकता है सर्थ, बोडी पर काफी स्ट्रॉंग कहरो सिन की स्मेल मल देव जवान औरतों की मिसिंग रिपोर्ट, चेक करने होगे दोशी यह डबल मडर है प्रेग्मीन थी? चार महने का फिटस था शयाद बच्चे को मारने के लिए इस औरत को भी मारड़ा लगया काफी यंग औरत, लड़की कहना सही होगा एज 18-23 के बीच की एज 18-23 का रिंज काफी बड़ा होता है डॉक्तर फेस के साथ बॉड़ी भी पूरी तरह से जली हुई है ऐसी हालत में अक्शुल एज बताने के लिए थोड़ा ताइम लगेगा वैसे आपके बास बाकी डामेंशन है हाइट 5.5 इंचेज वेट 5.56 kg और ब्लड रूप O-positive मौत का कारण विक्टिम को गला खुटकार मारा गया सर चार महीने पहले हिमत नगर्चेख लड़की गयाफ हो उसकी फोटो जो डिटेलाइज ये इस जंगलवाली लाज़ के साथ मैच कर रहे है नाम मांसी पतिल उमर 20 साल हाइट 5.2 मेट 51 kg मेरे नम राशिद पताने और ये मेरी बीवी शबनम शबनम पतान 20 वर्षी मांसी पतेल और 25 वर्षी फैस खान जब 4 महीने पहले गायब हुए थे तब दोनों के हताश घरवालों ने जबरदस्ती भागने के आरोप प्रत्यारोप लगाये थे लेकिन तब ना तो उने पता था और ना इन्वेस्टिकेशन टीम को कि इस केस की हकीकत क्या थी और आने वाले दिनों में ये केस कितना घुमाबदार था थे साब ये कहा लिखा है कि सिर्फ लड़का ही लड़की को भगाता है अरे आजकर के लड़किया कुछ का में क्या? तर इस अरत को बोलिये मेरे बेटी पर उंगली ना उठाए इस अरत को क्या मतलब? तम इस से बात करो समझे इनका लड़का परेशान करता था हमारे मांसी को जरूर इन लोगों ने कुछ खिलापिला दिया होगा मेरे बेटी को इन लोगों ने! इन लोगों ने का क्या मतलब है? हमें को ऐसा है सभज रका है? अपनी लड़की तो समाली नी जाती है ए ए फ्रेट! जो बजाये आप लोग! बोई कुछ नी बॉलेगा! पोलिस्टेशन है नहीं है नोग इनको एसा ही अपनी के बास लिख़ जाओ आप लोग इनके साथ जाएए और रिपोर्ट लिखवाईए और अब आप बोलिए आप मैंने बताया ना तेरा बेटा फेजब आउसी उसका अपना गाराज है आटा मॉइल का कोर्स किया उसने सब में ठीटिशा चल रहा था इसकी बेटिने उसे लपेढ़े में लिया है आसली आए उसी पड़ी मुश्किल से हमने उस लफणो बेटी मांसी से दूर किया है हम तो अपनी बेटी की ग्रैजुवेशन पूरे होने का अंजार कर रहे हैं ताकि उसकी शादी कर सके हमारी अपने विरादरी देखिए वो लड़की आवे घर में चाहिए ही नहीं और नाहीं चाहिए उस विरादरी की चीची साहब आप लोग तुरह तुरह तुस पर एक्शन लेजिए वरना मामला सामप्रनाईग बनाकर दोलों तरप के ठेकेदार इस पर कूट पड़ेंगे देखें मैडब दंगे-वंगे छिड़ जाएंगे जो हम बिलकुल नहीं चाहते हैं हमें तो बस हमारी बेटी साही सलामत ल देखें आप खुद बताइए किस तरह से चेंगारी सोशल मीडिया पर सुलगाई जाती और उस चेंगारी से बनी याग पूरी-पूरी बस्ति को जला देती तो मेरा मश्वरा ये है थोड़ी शांती रखें आफ लोग जने भी लास की फोटो पर कोश्वांटो रिपोर्ट हिर्मत नगर के करम भी नगर थाने भी तुराइब तुराइब प्रेगने अब बवाल होगा दोनों फैमिलीज को आजितो और ये इंपरमेशन किस भी सूरत में लेक निया ने चीए लेकार में शेहर में दंगे शुरू हो सकते हैं वसर शायदी इंपरमेशन गला थे लास जली हुए लेकिन बाकी सारे परमेंटर समय जोरे लेकिन सर चार मांसुर फेस भागे थे तब हमने उन दोनों के इंस्ट्रूमेंट के आयम ये नमर से ट्रेस कर लिया था दोनों लोकिशन मुमई में माही मिलाके के दिखा रहा था अफिर सिर्फ तीन दिन में हम उने मुमई से पकड़कर वांबस ले आये अपने हितेन खबरी ने खोच कर निकाला था क्यों मुम्बई के माही मिलाके में कौन सी जगह था नमस्तला माहीं का एक इस्टेट एजिंटे बिलाल करके उसका नमबर और पता है राज करके मेरा मुम्बई का पंटर इसको बिलाल बोला थे कि उसके फ्लाट तो दे दिया था लेकिन उनके डॉक्मेंट्स पर दे लग रहे थे शबाज रहे थे शबाज रहे थे अच्छा काम थे आज वह उसी राद की ट्रेंसे मुम्बई पहुंच पर और मुम्बई पहुंच नहीं तब से पहले बिलाल एससे टेट एजनेंट को पर सब्सक्राइब ये डॉक्मेंट्स फ़र्जी हैं बिलाल सर अडेलिक यार शरीफ मालूम है और और मार्केट टाउन इसले जो पहले मिला जो पहले आया बस फ्लेट चिपका दिया ये ये राशिद बढ़ान दरसल फैस खान है हमारे हमतनगर का और ये बांसे बटे ले और जो फ्लेट तु सब्सक्राइब कर दोनों को बाई रोड मुंबई से यहां हिम्मत ना कर लिया है तो नों बहुत गुसे में था यास German teşekkür और आजिए अधर BRAB में अस्लेकर रहे अइसे गरिफ्तार कर सकते हैं तुमने जो ये नकली कीशादी किये हैं सब्स़े लोग उसी के लिइप्तार हुए है हम दोनों बाली के सव adapt ऐस αे ज़ो नह Sam descobrir मेज सकते नहीं हमारे ख्रवाले अगर वो लोग तोम तो उनों को अपनी जिन्दगी जीने से रोक रहे हैं, तो उनके खिलाफ शिकायत करो, बजाए इसके की फर्जी डॉकुमेंट्स बनवाओ, बालिग हो तो बालिगों की तरह पेशाओ ना राम जी, सविता जी, अगर आप लोगों ने दोबारा ऐसी कंप्लें की, तो हम को एक्शन नहीं लेंगे, लड़की आपकी बालिग है, और हमसे हजार बार कह चुके हैं, कि अपने मर्जी से पैस के साथ गई थी, इसे ये सब बोलने के लिए मजबूर किया जाना है, मुझे क अपने मजबूर नहीं किया है, तो छुप रहे, पुबाद रख, चल, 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 अरे, नाइम जी, तेखिए, यापका गरेलू मामला है, अगर आप इसे घर में निप्टालिया तो अच्छा है, कानून बालिकों का साथ देगा, बिरादरी काने, जब अपने मेशन भी बाकरी पुलिस सेशन को दी गए, कि दोनों मिल गए है, शाइद मिस कर दिया सर, गलती ही हुई, प्रांते इज पुलिस को अभी भी लग रहा हो कि दोनों गायब है, इसलिए दो और दो चार हुए, एक मेर सर, सर ये भी तो हो सकता है, हम मांसी और फैस को चार मेने पहले वापस लेकर रहे थे, ऐसा भी तो हो सकता है कि ये दोनों फिर से कहीं भाग गया है, और मांसी के साथ कुछ हुआ, पुलिस को अब एक चौकाने वाली खबर मिलने वाली और मांसी पटेल मर्डर केस की तहकीकात, एक फवंडर में फवर का अनुफर देने पुलिस के साथ कुछ हुआ है, पुलिस के साथ कुछ हुआ है, मुझे नहीं पता फैस का है, चार दिन हो गए उसे भागे हुए, फिर से वो कमीना उसे भागा के ले गया, वही फैस, फैस के साथ आखरी बात कब हुई थी आपके, पताया तो चार दिन पहले भागे हैं वो, उसके बाद बात ही नहीं करने दी होगी उस लड़की, तो फिर आपने कंप्लेंट क्यों नहीं की, की थी मैडम, मैं और मांसी के बापो आये थे आपके थाने, तब, चार दिन पहले, सुबे मांसी गाइब हुई थी, और दोपेर में हम लोग आये थे, आप लोग डिया और जाईए हैंसे, पेले आप अमारी शिकायत तो दर्ज कीजिए, और फैसकान फिर अमारी बेटी मांसी को बगा कर लेगे हैं, आप लोग पिछली बार बोला गया थी, आप लोग पालिक हम उनके नेजी मामनें दखल नहीं दे सकते, अब आपको शिकायत अब दर्ज नहीं होगी, इना नारा के जाईए हैंसे, हम एक बार मैडम से मिलने तो दीजिए, और ही मिल सते, बोला आजाईए आप तो लो, आप राम जी को लेकर कल सुबे, इमतनगर सिविल हॉस्पिटल में आ जाईए, हॉस्पिटल, क्यो, प्रांतिज पुलिस को एक ल मांसी को लोगा, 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 मांसी को पटाफेज, खुद अपनी मर्जी से मांसी के साथ भागा था हजार पार समझा है उसे, लेकिन उसके सरपे जैसे कोई जुनून सावार था मांसी को कुछ दिखाई नहीं दे रहा था उसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था हमने तो अपने समाज के खुरूज इससे में बात कर वाए थे मौलवी साब भी आए थे घर पर, बैसको समझाने के लिए बरादरी कान छोड़िये, मावब का भी ख्याल नहीं किया और पीछे अपना ये मुवाईल छोड़ गया था साहिल, इसका पास्वर्ट मानों तो, जी नहीं पता से, एवेसल भीज देता हूं सार, पास्वर्ट क्रेक करने के लिए बोलो अरजेंट, साफ साफ, इन दोनों के बारे में कुछ पता चला आप, मर्डर हुआ है मान से, क्या यह क्या क्या रहा है आप, और कातल के बात लड़की क्या हर मीने प्रेगनेंट थी यह रो बैस के अलावा किसी और पर शक्त, कोई दूसरा बॉशन रहा हूं और कोई नहीं था विरादरी में से किसी को कुछ पता चलाओ, और गुश्से में कुछ कर दिया हूं विरादरी की इज़त में खादे नहीं क्यो राम जी जी नहीं मेडम इस पैस को फासी नहीं, इसको जिंदा जला देना चाहिए क्या बोल रहा है मेरे बेटा किसी का खूल नहीं कर सकता सब करती किये मेरे बेटे ने लेकिन उससे बहुत प्यार करता था और अगर इस तरह बार ही डालना होता तो तीन-तीन बार उसके साथ भागता नहीं हो यह तीन बार? इसके पहले तो मुमब ही भागेते ना? जब वापस लेक रहे था हमोने? उसके पहले भी कही भागेते हैं? मुमब जाने से पहले एक बार और उसके एक सांग पहले तरहसल पुलड की मानसी मेरे बेटे साहिल की दोस्त थी क्लास्मेंट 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 थीसर एक प्रिजल की आपी बेटे साहिल अरे पहली भाए वाइट फाम्ली को क्लास्मेंट पहली भाई एक जब पर पाम्ली को तो अब दो साल से दोनों का चक्कर चल रहा था फेज उसे गराज के गराकों की गाड़ी में गुमा रहा था गराज फेज का अपना? जी साब, फेज उसके दो दोस्त हेतल और चेतल ने मिलकर खोला था उस बीच फेज और मांसी की बीच क्या चल रहा था? यह हम लोगों को बिलकुल मालूम नहीं था इस चक्कर के बारे में तो साहिल को भी कुछ नहीं पता था जीब, नहीं मालूम था साब पहली बार साब, जब फेज रात को देर से आया तो हम लोग बहुत परेशान हो गए थे रात पर ढूंड़ा हमने उसे और वो कहीं भी नहीं मिली हम पुलिस के पास जाने के लिए निकली रहे थे के मांसी वापस आप मांसी? कहां थी तो नामर? एसे बिना बटाए कैसे जा सकती है तू? अरे पापा अंदर तो चलनली दो इतने शांती से बात कर रही है हम लोग फुलिस्टेशन गा रहे थे अच्छवा नहीं गए आप लोग मजाक उडाते आपना लेकिन कहाते बेटा तू रात बर एक फोन तो कर देती ना अरे मेरे फोन की बैटरी आफ हो गए थी चारजर नहीं था इसलिए कॉल नहीं कर पाए तो किसी और के फोन से फोन कर लेते ना भाई इसे ने पूछा तुछा तुछ से चलंदर जाओ शोजा अरे बेगा तुछ था कहां यहां हम सब मेरे मतना भे मेरे देल को कुछ हो जाता तो तो अब आप भू कुछ भी ना बोलिए अरे मेरा एक दोस्त है अबदुल आप उसे नहीं जानते विग्दम से अमदाबाद ले गया मुझे उसकी कोट मैरे इस थी ना गवाही देने गया था अबदुल देने कोट में यो कोई दूसरे कौम की लड़की थी रश्मी नाम है मेरे फ्रेंड का रश्मी शर्मा शादी कर भी थी वो अबदुल शेट के साथ को यह मिली थी उसे गवाह बनाने के लिए अरे पापू मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है कंप्यूटर ग्लासेस से देख मांसी यह तिरी पहली हालती थी इसलिए हम लोग तुझे माफ कर देते हैं और एक बात तो अच्छी तरह से समझ ले तेकर ऐसा काम यह अपनी बेटी भी करती ना और कोई लड़की उसकी गवाह बनती किसी और धर्म के लड़के के साथ में शादी करने के लिए और में अपनी बेटी और वो लड़की तोनों के खाल किस लिदी समझे तो समझा आपकी बात बट ये अब्दुल कोई गैर कानुनी काम नहीं कर रहा है तभी तो कोट मैरिज कर रहा है बाकायदा मिया बीवी अपना अपना मजभ मानेंगे आपको डनी कोई ज़र होती है मैंने कुछ गलत नहीं किया और नहीं रस्मी और अब्दुल नहीं है फैस हमारा एक्सपेरिमेंट पुई तर से फेल नहीं हुआ है फैस हाँ ये तो एक दिन के लिए था और अगर हम पाच-छे दिन के लिए भागे तुम्हें क्या लगता है हमारे माबाप पुलिस में नहीं जाएंगे मुझे तो लगता है कि हम डिरेक डिरेक बताई देते हैं मम्मी पापा ये फैस है फैस खान मैंसे लव करती हूँ और हम शादी कर रहें बस फिर स्टोरी ख़बर है चुप स्टोरी शुरू होने से पहले ही खतम हो जाएंगे तो पर और क्या करें एक काम करते हैं एक बार फ दूसरे बार भागे तो आप ही लोग तीन देन में मुंबई से उन्हें धून कर वापस ले आए थे सब कुछ ठीक ही था हमें लगा दोरू एक दूसरे को भूल गए और फिर चार दत पहले फिर भाग गए और मैंने इससे कहा कि हम पुलिस भुलिस में गए तो बदनामी हम हारी होगी आखिर लड़की को लेकर हमारा भी भागा है ना स्वां मेरा भीटा लड़की से बहुत प्यार करता है जो इस लड़की की बात आप कर रही है बत्ल हो चुका उसका बतल के वक लड़की 4 मिने प्रेइडन फ्रेग्नें कैसा प्यार था यह तो प्रमांशी को कॉन मार सकता है अपकी बिरादरी में हानन में ऐसा कोई है जो इन दोनों के इस रिष्टे को जानता है और जो इसके सख्त खिलाफ है फैज ने नहीं तो किस ने और क्यूं मानसी का कदल किया इसका जवाब फैज ही दे सकता था जिसके लिए पुलिस ने मैन हंट जारी कर दिया पूरे गुजरात मंबई और आसपास के सभी छोटे बड़े शहरों में फैज खान के डिटेल्स भीजे गए हर मुमकिन खबरी नेटवर्क को एक्टिव किया गया एक लड़का और एक लड़की जो एक दूसरे से बेहत प्यार करते थे और पहले भी तीन बार भाग चुके थे वो उसका मडर क्यूं करेगा पर इस गेस के कुछ और पहलू थे जो आगे जाकर खुलने वाले थे कुछ और खिलाडी थे जिनका किर्दार उभर कर आना बाकी थे पर फिलहाल सारा शहर तनाव की गिरफ्त में आ चुका थे कौमी फसाद करवाने वाले खाक लगाए पैठे थे पुलिस जबरदस दवाब में थी फैस को ढूड़ कर मांसी के कतल की सच्चाई को सामने लाने के लिए पर इस सब के परे दूर काफी दूर एक और कहानी लिखी जा रही थे असल में कलम से कागस पर लिखी जा रही बबबन काम ठीक से समझ गए हो ना नहीं भाई यह वारा रोज का काम है फिकर मत लिए आपका गम हो जाए लगन किसी को कानो कान खाबर नहीं होनी चाहिए और पुलिस को तो बिल्कुल भी डे अरे राम जी भाई शांती रखो आपने बोल दिया ना मामला घरेलू है बस घर तक ही रहेगा अब यह घरेलू मामला नहीं रहा साहिल मांसी का मर्डर हुए और मर्डर के वक्त वो चार महिने के प्लेंगन थी तुमारे भाई की गल्फेंट थी दोस्तो तुमारी भी थी में सच कह रहा हुँ मिझे कुछ नहीं बता मैं चार महिने पहले मैं कफी नर्वस झिगई दिये COB आन तो बीव पतली है तो मारी वो लो कि दो भारे ओ अरे बोलो डरो मन अजो बोलो अ मैं आ शनर मैं सची आज कल में आने वाले अगर हमें पता चला कि तुमने कुछ जूट बोला है या हम से कुछ चुपाया है तो बस तुम्हारे भाई की कुटाई बाद में होगी उसका ट्रेलर पहले तुम देखो अपने दोस फैज को बचाने की कोशिश भी मत करना सच कहरी हूं चेतन और हेतल तुम्हारे नटबोर्ट खोले जाएंगे मैडम हम खुद परिशान है कि फैज कहा है और क्या हुआ है उसके साथ में मैडम हम पूरे दावे से कह सकते हैं कि फैज ने मांसी का मडर नहीं किया है हमें लगता है कि जातपात के चकर में उसका भी किसी ने मडर कर दिया है तो कोई है नाम लो दरो मत हम हैं किसी का नाम नहीं ले सकते हम क्योंकि हमें सच में मालूम नहीं है मालूम नहीं है या डरे वे हो कि दरना है तो हमसे डरो और जब फैस कॉंटाक करें तो उसे बता देना कि मासूम है तो बाल भी माका नहीं हुआ और अगर उसने कुछ किया है तो छुपले जब तक छुप सकता है ढून तो हम उसे लेंगे पोस्ट किये गए तीनों खत दरसल एक ही खत की तीन कॉपीज थी जो तीन अलग अड्रेसेस पर पहुंचने वाली थी और यह चौकाने वाले खत मांसी मर्डर केस पर नई रोशनी डालने वाले थे सर पैस के भाई साहिल खान और उसके गराज के पार्टनर सेतन पंडिया और हितल देशाई के फोन रिकॉर्ट स्क्यान किये पुछ शक करने जैसा तो नहीं निकला है भाई साहिल खान पर स्पार टालना हो पुछ इस सरह से नर्वस रहता है उसकी बड़ी लेंग उसे लगत जब तक आप लोगों को ये चिठी मिलेगी मैं इस दुनिया से जा चुका हूँ लेकिन जाने के पहले मैं आप सब को एक सच बताना चाता हुआ हांसी के साथ मेरा रिष्टा सिर्फ और सिर्फ जिस्मानी था खम से कम मेरी तरफ से तो उतना ही था एक साल पहले जब हम तुल की कोट मैरेज नहीं थी बस हम दोनों पूरा दिन और रात एक लॉज में थी उंबई में भी हम वही करते रहे जिसके लिए हम घर से भागे थे और जब पुलिस ने हमें पकड़ कर वापस लाया और सभी वड़ों ने मुझे समझाए तब मैंने सोच लिया था कि अब मुझे मांसी से ब्रेक ओफ करना है हाँ बोलो लेकिन मांसी ने मुझे पर एक बॉम डाल दी ऐसा कैसे हो सकता है तुमने तो कहा था सेफ है तो अब हो गया तो मैं क्या कर सकती हूँ अब अमें शादी करनी होगी फैस हम एमदबा चले जाते कोट मैरेश कर लेते कली शादी को इंस्टेंट कॉफी नहीं है के बस कर ली उस दिन लॉज्जरू में तुमने ये सब नहीं सोचा था जो भी हुआ वो हम दोनों की मर्जी से हुआ मैंने कोई जोर जबरदस्ती नहीं किती तुम पर तो शादी करना तुम्हारी मर्जी नहीं है इतना सब कुछ हो गया और सब बढ़ों नहीं भी समझाए सी मानसी मुझे लगता है हम दोनों की भलाई इसी में है कि हम अब लगो जाए तेखो तुम इस बच्चे को अब उट कर दो जो भी खर्चाएगा मैं पे करूँगा फैज या तो कल सुबद तुम एमदबाद में मुझसे शादी करोगे या फिर कल सुबद में पुलीस में जाके तुम पे किडनापिंग और रेप का केस ठोगतूगी समझे फिर देगो कैसे पे करोगे मानसी पिछले दो बार की तरह मैं आज रात को भी तीन बज़े निकलूगी तुम मुझे हाइवे पे मिलना और अभी इसी वक्त एमदबाद की किसी लोयर को हमारी शादी के लिए अरेंज कर लीना वरना तुम बहुत पश्चता होगे फैस मेरे बास कोई जारा नहीं तो मैं अगले दिन उसको लेकर निकल पड़ा आमदबाद के लिए लेकिन आम अभाद के लिए नहीं पर हम यहां प्रांदिज में क्यों रोकेंगे और इस सडिया अलगर में क्यों क्यों कि मेरी माँ वहां आमदावाद में पुलिस हमें ढूंड रही होगी पर हमानी शादी हो जाए फिर वो तो क्या उनका बाप भी हमें नहीं टेच कर सकते मैंने उस से जूट बोला उसका भरोसा जीतने के ताकि मैं अपना मकसद पूरा कर सकता मैं और भाग नहीं सकता और मैं पूरी सिंदगी जेल में नहीं गुजारना चाहता अपने अम्मी अब्बु को चीते जी जिलत की उमर के अध नहीं देना चाहता बस चाहते जाते आप सबसे इतना कहना चाहता हूँ किस मसले को धर्म वाला मसला ना बनाए जाए पूरी गल्ती सिर्फ और सिर्फ मेरी है कम्सोर कृतकर सिंसाते हैं अलाहाफिज अम्म अभू साइब अर्माथसी के मामी पापू आपस तो मैं माम के बनने के लाएगा ऐसे साइण साइब करें अपर सब्सक्राइब आपर आपकल होँ rest अर्म डेटर दिली से स्य आया अचंधी चाह घ्रिए सेंट più ऐ बिल्यी कमें 2003 की को सब्सक्ता है वी तीली के किसी अच्छिय में नाम अदल व॥े रहें गया था तोनाशए Universe पोस्ट किया गया, दिली पुले से कंटेक्ट करो, और लावारी सलासी चेक करने के लिका हो, वो सकता है दिली की कसी होटली ये लॉज में नाम बदल के रहे लेगे, जी सर, मुंबभी में भी नाम बदल के रहे था, ताशिद पठान के राम से फ्लेट लिया था समय, अबने, तुम फैज कान के एंड़ेटिंग सेंपल करो, और फैसल में वेजो, एंड़ेटिंग स्पेशलिस्क पास, पुरंत, साथ, अब तो पुलिस को भी कोई शक नहीं होना चाहिए कि हमारी मांसी को इस फैज नहीं मार डाला, मैं तो शुरू से ही कह रहा था कि लड़का गलत है जाला, यह क्या कर दिया पैस, तुने, क्या कर दिया, नहीं पैसे क्या कर लिया, इस केस की कई परतें खुलने लगी थी, और कुछ परतें उस लेटर में थी, जिसका वेरिफिकेशन फॉरेंसिक लैब करने वाली थी, दूसरी और दिल्ली पुलिस ने फैस को लावार इस लाशों में ढूंडा और उनके हाथ कुछ नहीं लगा, लेकिन यहाँ तीसरी और प्रांतिज पुलिस जिने मांसी की लाश मिली थी, उनके हाथ कुछ लगा जर जिसका वेरिफिकेशन फॉरेंसिक लाश मिली थी, और यहीं से लगबग एक किलोमेटर अंदर हमें मांसी की जली वी लाश मिली थी, वो स्मार्ट में रिपोर्ट भी यही कहती है, लाश रात को एक से गलेड़ के बीच चले थी, और यह कार एक बचकर तैस मेंड़ पर वा जना, इस कार को ट्रेस करो, वैसे भी हमें काफी देर हो चुकी है, काशे फूटेज हमें काफी पहले मिल गई हूँ यहां प्रांतिच पुलिस को एक रहस्यमाई गाड़ी की लीड मिली, और वहां हिम्मत नगर पुलिस के हाथ भी एक बहुत-बहुत सुराग लगा, जब फाइनली फैस केस सेल फोन के पासवर्ट को क्रैक कर लिया गया, और अब सामने आया एक चौकाने वाला नया एंगल पासवर्ट करा किया, उसमें से हमें ऐसी बहुत सी चीज़ें मिली जो तुम्हें मालूम थी, और तुम तो सामने आयी नहीं बताने के लिए लेकन फिर भी ये सामने आगे, हमारे और फैस के बीच में एक्स्टेंज हूए मैसिज़ेस, रोजाना मैसेजिंग होती थी, और धेरो कॉल्स पर, हाँ सर, और हमारे पीच ऐसा कुछ नहीं था, मेरा मतलब पैस की तरफ से ऐसा कुछ नहीं था, तो तुम्हारी तरफ से था यहां मैँ, मैं पैस को लाइक करते थी, और वो सिर्फ मासे को षाहरो हते है, और फिर भी, वो तुमसे सबको शएर करता था, तुमसे फिक दोस्त के नाटिय करता था, व्यज्च ने तुम्हें एक मैसे भेजा थे, जिसमें उत्ने लिखा है, कि मेरे और मासी के रिलेक्शन तुप कर वाकिया उनके रिलेशन को साहिल से खत्रा था हाँ, मुझे फैल्स में बताया था एक्चली मांसी फैस को साहिल के बद्रे पर मिली थी एक साल पहले ही और उस दिन साहिल मांसी को प्रपोस करने वाला था वो पागल हो गया था उसके पीछे एलेवन स्चैंडर से दो साल से ही सो कैसे लगा के एक बद्रे बॉई? बहुत ही अच्छा अच्छा सुन ते उसे अपने हैंडसम से फैस भाई को बुलाया क्या? हाँ तब वो मांसी आ रही है ना? अरे यार कब तक ऐसे शाहिए करता रहेगा? आज तो मोले इसको तेरा बर्दे है हाँ यार शालूप मैंने नाज डिसाइड कर लिया कि मैं मांसी को प्रपोस करके रहूंगा कुछ भी हो जाए अरे ये पहली बाइट फैमिली तो उस दो लोगों के दिल टूटे के सर एक तो साहिल को ओव्यस नी और दूसरा मेरा तो इस बात की तगड़ी पॉसिबिलीटी है कि साहिल नी फ्रेज और मांसी को मार होगा और वो लेटर्स भी उसी ने पोस्ट कियोंगा क्या बात कर रहे है सर साहिल एक मखी तक नहीं मार सकता शालू तुम्हें सब कुछ खुद आपर बताना चाहिए था पर अब साहिल बताए परेश आपर साहिल कर सकता तर मेरे बात समझे तो सी वो नहीं करें कैसा साहिव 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 क्या दूराब देखें मुझे जानने का हक है आप लोगों की गलत फहमी के करण मेरे पुरे दिन का नुक्सान हो गया कौन वरभाई करेगा असका अरे कुछ बोला यार पर बैटकर लाश वाश की बात कर रहें अरे कि अनला का वास्ता मैंने दो और दो साथ में जोड लिया कि बाई और मांसी साथ में इकायग हो अंग अर मैंने भाई से पूछा वे दिन बर और राद बर आप मांसी के साथ या पातो अम्मी अब बूको बोलेगा चुखली करेगा मेरी मांसी मेरी गल्फरेन है तो जो प्रॉब्लम है इससे हाँ है प्रॉब्लम क्यूंकि मैं भी लाइक करता हूं से दो साल से अभे धककन पहले क्यों ने बता है आप को सब बता था आप मैं दिन बर उसके बारे में बाते करता था मेरे बड़ दे भी पहला के कमेने उसे खिला आप आपको सब बता था पर लिए अशकानी बातें मतल़ब तुने कभी मानसी ते कुछ कहा या मानसी ने तुझे कुछ बोला, नहीं न, देख, मानसी अब मेरे साथ है, तुझे समझना पड़ेगा नहीं समझना है मुझे देखो भाई, अगर आपने मानसे के जाद कुछ भी गलत किया ना तो मैं मार डालूगा और फिर खुद को इसमें हम क्या कर सकते हैं, साइज में मारा हो या साहिल ने मारा हो इनके पूरे खांदाक को जेल में डाल दीजिये सरुआ, जिसने भी मारा है हमारी बेटी को, हमें सब इंसाफ चाहिए, साव मैं तो रखते डाल में अभी भी कुछ काल आया, मेरे दोटो बेटे, हमारी किसी और से बज़ बजवाई हो से लेकिन ओ दिल नी किसी और से बजवाई यह जो थिप्रेवाना मुश्किल नहीं तो और न से पूनाया थे एक्सपर्ट कीने दुबारा चेक किया और राइटिंग के लिएगे आपने सौयल के तुरंथ प्रेटर लाटे जारी करो, बच के नहीं निकलना चाहिए साब, इस बार तगडी कबर लाया हूँ, नाइम खान, लड़के कबाब, उसने बबन को रेशो को पैसे लिए मांच जी को मार ने कलिए, अब वो तो बबन से निकल वाओ नाब, घल ठीक है, और कुछ, ये तो आदी कबरे साब, और एक सुपारी गई थी, अब किस के, राम जी पटेल, लड़की का बाब, उसने हिस्टी शेटर लखन बांड को पैसे लिए, पैस के सुपारी, ये क्या ख जी चड़िये थे, चड़ियों के अम्मा बोलिये साब, और आगे भी सुनिये, जैसी ये फैस का सुसाड़ वाला सोरी निकला ना, राम जी पटेल ने तुरंद लखन पांड़े को फोन करके कॉंट्राक कैंसल करती, मैं तो कहता हूँ साब, लाइम खान और राम जी पटेल नहीं से, नहीं सर, मांसी पटेल के फादर, राम जी पटेल के साथ, तो इस राम जी पटेल ने अरविन पारिक के जरी अपनी बेटी को मरवाया, पोई पहला केस नहीं सर, और ये लड़की तो पहले ही दो बार भाग चुकी उस लड़के पैस खान के साथ, याला, हिमत अब करकर करमे अगर थाने में फोल करो, जी, जी जारा सर, जी थांक यो सो मच, जी तैनका वे तो बाग्यार कातिम, क्या फैस ने सुसाइट किया था, या वो सिंदा था, क्या मांसी के पिता राम जी पटेल ने पहले अपनी बेटी मांसी को मरवाया, और फिर शाइद फैस का कट्ल ग्लैंग दिया ताकि शक फैस पर आया या फैस के पिता नईम खान का मांसी और शायद फैस की भी हत्या में हाथ था एक तरफ आशिक साहिल खान भी पुलिस की रडार में एक तगला संदेग था यह संभावना भी कमजोर नहीं थी कि पैज नहीं मांसी को मार डाला था और किसी और से लेटर लिखवा कर फराद हो गया था परेश साहिल था एदर महिस्टी शेटर साइब पांडे रक्रेशी जिसको नईम खान और रामजी बैटल इस पारी दिखती तोनों को पीछे लग जाओ अब निक ताहिल का तुमें जो काना करो लेकिन यह साहिल खान मुझे आज के आज अज अपने केविन में चाहिए जी स हाँ बोली तें इडर में हो मैडम अरो आपका साहिल खान भी इधर ही है बड़ा पॉलें टिप देते में को पता कर कहा रह रह रहा है और पीछा कर मैं पहुंच रही हूं जी मैडम कुछ तो बोलिये क्यों उठाया है उने सब कुछ तो खत्म हो गया है अब क्या बात करनी है आप लोगों को हमसे मेरी बेटी मांसी वापस तो नहीं लोटाएगी ना जल पटावट शूरू हो जा है बता कि कैसे मारा मांसी को और परसको भी restrictive鉄 में सच कहरो मैंने मांसी को नहीं हमा रहा ह। सच कहरा हम साथ मैंने भाई को और मांसी का रिष्टा तोड़ने के यह ट्राय जरूर किया जब पहली बार भाय और मांसी भागे थे और मेरा भाई से जगड़ा हुआ था। तब ना मेरे अम्मे अब्बू को बता था मानसी के बारे औरना मानसी के महबाप को बता था। पर मैंने उन्हें बताया। अलोreso। ग्राम जी बतिर। तुमारी बेटी मानसी कल दिन बहर और रात बहर। फैस खान नाम के एक मेकानिक के साथ थी जब मैं कॉस्ट कर रहे हो कौन हो तुम शुक्चिन तक बोल रहा हूं सका संभाल लो मांसी को वरना उसके जिंदगी तो बरबाद होगी है साप में खून की नदिया भाएगी वो अलग जब दूसरी बार वो लोग भागे तो मेरी जा आला साथ मांसी डरेसल मैं तुम्हें दो साल से बात कहना चाहरा था पर कभी हम्मद ही नहीं कर बाया क्या अच्छिवी आइङ लव यू साहल क्या मैंने तुझे कभी कोई सिगनल तुम में ले बसे तो तुम ने क्यों कहां इडियेट तुम में ले बहुत ही गोड़ी और स्वीट प्रेंड हो और फैस के बाद उसके चोटे बाई तो यह नॉंसिंस ना अपने दिमाग से निकाल दे वो तो मुझ से नहीं हो पैस करोगी देखो पैस भाई को यह मीटिंग के बारे में कुछ मन बता रहा है पांस ही तुम्हें मेरी का साम अभीसली मुझे नहीं पता था कि वो प्रेगनेंट और भाई के साथ ब्रेक अप करने वाली बाद वो भी जूठी थी दो मेने बाद वो लोग दीसरी बार भागे औ और पिरिये ड्यूज़ है परेशन नाइम खान और राम जी पड़ेल को ले आए साहब मैंने वबन को पैसे दिये थे लेकिन मांसी को ढूने गये ताकि ये लोग ये मेरे फैस के साथ कुछ करना दे मुझे भी यही डिर था मुझे फैस को अपने कबजे में रखना था ताकि ये लोग मांसी को छोड़ दे लेकिन उस फैस ने ही मांसी को मार दिया और मेरे प्रफेज ने खुद की जान ले लिए पैस की लाश नहीं मेले अभी तक देली पुलिस ने सारी जलावार इश्ला से चेक कर ली सब हो सकता है खुद को शिदा कियो इनी रोगों ने वर्वा दिया हो क्या पकड़ा हो कुछ भी बहुत घड़ा है शुरू से देख रहा हूं त जिता पर अपने मतलब की रोटी से कहें निलेश बारोट एक इंशोरेंस एजन मोहित मकवाना एक सरकारी डेपार्टमेंट में आर्किटेक्ट और रुचिका एक हाउस वाइप एक इंशोरेंस एजन्ट एक आर्किटेक्ट और एक हाउस वाइप का हिमत नगर में हुई इस इंटर कम्यूनिटी लव स्टोरी और भैंकर मुर्डर केस के साथ क्या तालुक इसका चौकाने वाला खुलासा हम करेंगे कल रात इस केस के दूसरे और आखरी भाग पर सबसे बड़ा खुलासा जो होगा वो ऐसा होगा जिसकी एक लंबे अर्से में आपने कलपना भी नहीं की होगी अब मैं अनूफ सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी एक और नए केस के साथ और याद रखें क्राइम और आपके बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क हैं सतर्क रहें सुरक्षित रहें जैहिन